एक 16 साल की बेटी साक्षी उसको मुहम्मस साहिल ने चाकूँ से गोद के हत्या कर दिया तीस-पैंटिस बार चाकूँ मरने के बाद भी पेट नहीं भरा तो पत्थल से कुचल के पत्थल पहले पत्थल बाजी करते थे अब तो पत्थल से कुचल रहे हैं सर को कुचल रहे है और इस हत्या के बाद जैसे हमेशा होता आया ट्विटर पे ट्रेंडिंग हो गई जस्टिस वार साक्षी बहुत सारे लोगों ने फेस्बूक पो फोटो शेर कर दिया साक्षी को आए दो कैंदेल मारच हो गयां साक्षी के हत्यारू को फसी दो नेताओं की भी बयान आ गए मैं बहुत सारे अपने आपको जो हिंदू हितय सी कहते हैं वो भी अपनी बयान दे रहे हैं और हमेशा ऐसा होता है है पिछले 75 साल में ही हो रहा है घरिज होती है कंडल मार्च होता है बयान आता है निंदा होती है तू तू मैं मैं होगा आरोप रत्यारोप होगा नूरा कुस्ती होगी लेकिन जो काम करना चाहिए वो काम नहीं होता मैं यह पूछ रहा हूँ चीन में किसी साक्षी की हत्या क्यों नहीं होती सिंगापुर में कोई साहिल मुहम्मद आके किसी साक्षी को क्यों नहीं मार देता कोरिया में किसी मुहम्मद साहिल की इतनी हिम्मत क्यों नहीं पड़ती कि वहां कि किसी साक्षी को मार दे ये भारत में ही मुहम्मद साहिल साक्षी को क्यों मारता है जानते हैं क्यों क्योंकि हमारा कानून घटिया है हमारी सिख्षा बे वस्ता घटिया है जब तक यह अल्प संख्यक बहु संख्यक का खेल खतम नहीं होगा तब तक मुहम्मद साहिल साक्षी को मारता रहेगा जब तक इस देश में ये मदर्सा मिसंडी स्कूल बंद नहीं होगे और समान सिख्षा लागू नहीं होगी तब तक मुहम्मद साहिल साक्षी को मारता रहेगा जब तक इस देश में सारे परसनला खतम नहीं होगे सब के लिए एक समान नागरी संगिता नहीं बनेगी तब तक कोई इनकोई एक मुहम्मद साहिल किसी एक साक्षी को मारता रहेगा जब तक इस देश में कठोर कानून नहीं होगा एक घंटे के अंदर एफाई आर हो एक महीने के अंदर जाच पूरी हो और एक साल के अंदर फांसी पे लटका दिया जाए दरिंदों को जब तक ये कानून नहीं बनेगा पुलिस चार्टर जुड़ी से चार्टर नहीं लागू होगा तब तक रोज एक महम्मस साहिल किसी एक साक्षी को मारता रहे इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ तू-तू मैमे करने, निंदा करने, आरोप, रत्यारोप करने कैंडिल मार्च करने, ट्विटर टेंडिंग करने, फेस्बूक पे लिखने फासी की मांग करने से फासी नहीं होगी फासी देने के लिए तो कानून बनाना पड़ेगा नारको पॉली ग्राप बेन मैपिंग कानून बनाना पड़ेगा अब उसे पुलिस पूस्ताच कर रही, चलती रहेगी पूस्ताच गवाहों के बयान होते रहेंगे, इधर जी रहोगी, उधर जी रहोगी, यहीं चलेगा फासी नहीं होगी, आज तक फासी हुई किसको कमलेस दिवारी के हत्यारों को फासी हो गई क्या बादल के हत्यारों को फासी हो गई क्या डाक्टर नारंग के हत्यारों को फांसी हो गई हीना तलरेजा के हत्यारों को फांसी हो गई अंके सकसेना के हत्यारों को फांसी हो गई कितने हत्यारों को फांसी हुई इसके बावजूत फांसी फांसी मांग करते रहते अरे बैया फांसी की मांग करने से फांसी होनी होती तो अब तक हजार दोजार को फांसी हो गई होती किसी को नहीं हुई और कोई ऐसा दिन नहीं गुजरता जब भारत में कहीं नहीं एक जगह किसी साक्षी को या तो लबजहाद में नहीं फसा लिया जाता और नहीं अगर फंस्ती है तो मार नहीं दिया जाता देखते देखते अफगानिस्तान में खतम हो गए पाकिस्तान में खतम हो गए बंगलाडेस में खतम हो गए हिंदुस्तान के नवराजियों में खतम हो गए भारत के 200 जिलों से पलायन हो रहा है इसके बावज़ूद भी जो काम होना चाहिए उसकी मांग करते ही नहीं टीवी में डिबेट होती है लेकिन जहाद का समाधान क्या उसमें चर्चे नहीं होती पुलिस रिफार्म जुडिशल रिफार्म करना पड़ेगा जहाद को रोकना है तो यह जो विसेश कानून विसेश दरजा विसेश योजना विसेश विसेश जो एस्पिसल स्टेटस है इसको खतम करना पड़ेगा यह अल्प संख्यक बाव संख्यक का कॉंसेप्ट खतम करना पड़ेगा माइनार्टी मेजॉटी का कॉंसेप्ट खतम करना पड़ेगा मदर्सा मिसंडी स्कूल बंद करना पड़ेगा गुर्कूल सिक्षा लागू करनी पड़ेगी वैदिक सिक्षा लागू करनी पड़ेगी जिससे क्या खाना है क्या नहीं खाना क्या पढ़ना क्या नहीं पढ़ना क्या देखना क्या नहीं देखना क्या सुनना है क्या नहीं सुनना इस चीज का भाव बच्चे में बच्पन में डालना पड़ेगा ये परसनला खतम करके समान नागरी संगिता लागू करना पड़ेगा तब जाके सब के बीच में प्रेम बढ़ेगा तब जाके साक्षी बचेगी ऐसे नहीं बचेगी बतोले बाजी करने से भासर बाजी करने से गुस्पैटियों खिला फांसी देने का कानून बनाना पड़ेगा जहादियों को फांसी देने कानून बनाना पड़ेगा और न्याईक बिवस्था ठीक हो न्याईक बिवस्था एक साल के अंदर सजा होना सुर बहुत हो गया अरो प्रत्यारो इससे कुछ नहीं होने वाला न जहाद रुकेगा न मजभी उनमाद रुकेगा न साक्षी बचेगी देश को बचाना है सनातन संस्कृति को बचाना है तो कानून बनाना पड़ेगा पुलिस रिफॉर्म जुडिशल रिफॉर्म एलक्षन करना पड़ेगा इसलिए मेरा आपसे निवेदन है इस वीडियो को अधिक सरीक लोंग तक पहुंचाईए अपने सांसोदों को टैक करके ट्वीट करिए अपने छेत्र के विधायकों तक पहुंचाईए अपने सारे वाट्सप ग्रूप में फैलाईए लोंग को पता चलना चाहिए कि समाधान कानून बदलना ही है कानून बदलने से समाधान होगा अच्छी अच्छी बाते करने से नहीं